हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो एक बच्चे का मेरे पास क्वेश्चन आया हुआ है जो M.Sc. कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन M.Sc. के बाद उनको डर है कि मैम मेरा maths इतना अच्छा नहीं है तो मैं Ssc, CGL और Bank PO की तैयारी से ना थोड़ा घबरा रही हूँ और ये नहीं मैं कर, कर आ, मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि मैं इसको क्लियर कर पाऊँगी या नहीं। और प्लस इन्होंने लिखा हुआ है कि मैम और जो Net के जो एग्ज़ाम्स हैं एग्ज़ाम्स हैं, Jrf वगैरह एग्ज़ाम्स हैं, Net के एग्ज़ाम्स हैं, तो वो अगर मैं क्लियर कर भी लेती हूँ तो जो प्राइवेट में जॉब्स हैं बड़ा कम पैसा पे करती हैं, ठीक है। और दूसरा कह रहे हैं कि गवर्नमेंट जॉब्स तो वो निकलती बहुत कम है, ठीक है। तो बेटा इसमें ना दो तीन चीज़ें हैं कि आपने पहली बात लिख दी कि मेरी maths वीक है, ठीक है, तो आप सिरे से नकार रहे हो कि Ssc, CGL और Bank PO आपको करना नहीं है, राइट। सेकंड बात आ गई आपकी जी कि आपने लिखा है इसमें कि आप ये जो एग्ज़ाम्स Net और Jrf अगर क्लियर कर भी लेते हो तो प्राइवेट की जॉब्स में पैसा कम है। बेटा पैसा कम वो तो स्ट्रगल तो हर कहीं है ना, ठीक है, वो पैसा कम पैसे से ही शुरुआत करनी पड़ती है हर किसी को, ठीक है। बात वो है कि हम रिसोर्सेज को कैसे मैनेज करते हैं, टाइम को कैसे मैनेज कर रहे हैं, ठीक है। आप कई देखेंगे इस पे जिनको अगर टीचिंग प्रोफेशन में जुनून है तो वो लोग तो यूट्यूब पे भी बहुत फेमस वो हैं, है ना। फिजिक्स वाला है, क्या है ये, टीचर ही थे एक, ठीक है। उसके बाद ही इन्होंने धीरे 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 इनका अभी देखो सबसे बड़ा एम्पायर है इनका एजुकेशन का, राइट। तो चीज़ें आपको पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है, है ना। अगर आपको गवर्नमेंट पहले प्राइवेट जॉब मिलती है तो आप उसमें ट्यूशन वर्क कर सकते हो घर से, राइट। दूसरी आप तैयारियां कर सकते हो, बेसिक टेंथ लेवल का maths चाहिए होता है जो बाकी भी आपके टेस्ट आते हैं ना, तो वहाँ पे टेंथ लेवल के maths के लिए अगर तैयारी करनी भी है आपने, आप किसी को भी जो आपके टीचर्स होते हैं आप या फिर जो आपके साथ वाले भी स्टूडेंट्स होंगे जो maths वाले, उनको आप बोल सकते हैं कि यार मेरी टेंथ की तैयारी करवा दो। बाकी बहुत सारे अच्छे अच्छे लेक्चर्स अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, बल्कि मैं खुद भी जब बीच में ना मेरा पढ़ने का बड़ा मन होता है तो एच एस के एग्ज़ाम की तैयारी करती हूँ, तो रीजनिंग वगैरह कि जब मैं क्वेश्चंस करने होते हैं ना तो मैं वहाँ से अपने यूट्यूब से देखती हूँ। उसमें कईयों ने तो इसमें अलग अलग से twelve hour marathon on maths ही जो आपके वैसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। प्लस आप बेसिक होता है टेंथ तक का आपका maths क्लियर है ना, तो इससे ज़्यादा आपको ये नहीं होता कि कॉम्प्लिकेटेड maths आ जाएगा, प्लस टू का maths वो कुछ नहीं आता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बी वेरी क्लियर, टेंथ तक का maths आता है। एट्थ नाइन्थ टेंथ की एन सी ई आर टी की किताबें उठा लो और उनको आप किसी के साथ भी टीचर के साथ डिस्कस कर सकते हो, ट्यूशन्स अपनी लगवा सकते हो। बाकी जब यूजी अगर फिर भी maths नहीं करना है, डर है, तो आप अपना ये जो Net और Jrf वगैरह वाले एग्ज़ाम्स हैं, सी एस आई आर वाले एग्ज़ाम्स हैं आपके, तो आप इनको क्लियर करो। और उसके बाद प्राइवेट में भी अगर लगते हो तो मीनवाइल घर पे आप कोचिंग क्लासेस दे सकते हो, ट्यूशन्स दे सकते हो बच्चों को, ठीक है, जिस भी आप सब्जेक्ट में कर रहे हो। प्लस आप कोई ऐसा कोर्स कर सकते हो स्किल बेस्ड, ठीक है। स्किल बेस्ड में आपका आ गया कंप्यूटर एप्लीकेशंस वगैरह में आप काम कर सकते हो, ठीक है।
इसके अलावा मैं बात करूँ, अब कई लोगों को बड़ा ऐसे मीनफुल सा लगेगा कि मैम क्या बात कर रही हैं, बट कई लोग फैशन डिज़ाइनिंग जो करते हैं ना, तो वो भी अब आपको ना होम कोर्सेज आ गए हुए हैं, ठीक है। तो बट इसके साथ साथ आपके टेलरिंग के कोर्सेज होते हैं जो लड़कियों के लिए बहुत अच्छे हैं, और इनमें ज़रूरी नहीं है कि आपको वहाँ मशीन लेके आपको खुद ही बैठना है, आप उसमें अपने बुटीक खोल सकते हो, वहाँ पे किसी को रख सकते हो, राइट। बट उसके लिए बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। देखो बहुत सारी स्किल्स हैं, है ना। अब जो बड़े बड़े फैशन डिज़ाइनर्स हैं उनको भी अगर हम बोलें कि हाँ भाई ये टेलर मास्टर है, बट आप अगर थोड़ा ब्रॉड नज़रिए से देखोगे ना, अपना दिमाग खोल के देखोगे स्टार्टअप के नज़रिए से, तो सूट से एक ऐसी चीज़ है ना कि जो कभी भी औरतें पहनना बंद नहीं करने वाली, और इसमें बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बट हमारी क्या प्रॉब्लम है ना कि हम लोग सोचते हैं कि नहीं भैया ग्रेजुएशन कर लिया हमने, हम बहुत पढ़ लिख गए, हम क्या ये काम करेंगे, मतलब हम क्या ये सिलाई करेंगे, इनकी तो कोई इज्जत नहीं है। बेटा वैल्यू ऑफ लेबर, इसको पहचानना आना चाहिए हमें, है ना। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो आप लोग कर सकते हैं, बट बात वही है कि पहले खुद में कॉन्फिडेंस लाना पड़ेगा। इवन ऑनलाइन टीचिंग क्लासेस आप कर सकते हो, बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये और जो ट्यूशन्स देनी है, अगर आपको लगता है कि बड़े बच्चों को नहीं पढ़ाना है आपने, तो आप छोटे बच्चों को ट्यूशन्स दे सकते हो, है ना। कहीं ना कहीं तो हमें स्ट्रगल करना पड़ेगा कि हाँ भाई, क्योंकि छोटे बच्चे तो उस टाइम वो शोर भी करेंगे, सब कुछ करेंगे, है ना। तो उस हिसाब से आपको चीज़ों को टैकल करना पड़ेगा, ठीक है। साथ में अगर आपको यही प्रॉब्लम आ रही है तो देखो बेटा, बहुत सारे आपके ना स्टेनो स्टेनो का कोर्स कर सकते हो आप, ठीक है। तो उसमें आप स्टेनोग्राफर के जहाँ पे भी आपके जॉब्स निकलते हैं वो भी कर सकते हो साथ साथ, ठीक है। क्योंकि पहले तो सबसे पहली बात है एक्सेप्ट करना, जैसे आपने एक्सेप्ट किया मेरा maths वीक है, है ना, तो वही चीज़ है। प्लस जो वीक चीज़ है उसको पीछे रखो, प्लस स्ट्रेंथ भी तो होगी ना कोई ना कोई कुछ, ऐसा तो है नहीं कि सब कुछ ही वीक होने वाला है, कोई ना कोई सब्जेक्ट आपका स्ट्रांग होगा। उसके साथ आप अपने स्टेट के पीसीएस एग्जाम्स की भी तैयारी कर सकते हो। बात वही है कि जो भी उसमें रीजनिंग के क्वेश्चन आने या वो आने, तो वो आप उसमें टेंथ लेवल का maths होना चाहिए। प्लस वो तो सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट आप आपसे माँगता है कि हाँ भाई जो रीजनिंग और maths के क्वेश्चन है, maths के वैसे वाले क्वेश्चन को टच ही नहीं करना, सिंपल वाले क्वेश्चन को कर लो, है ना। टेक्निक होती है जो आप सबको आनी चाहिए, ठीक है। बाकी ज़्यादा ओवर थिंक नहीं करना होता कि ये नहीं आता वो नहीं आता, जब तक उस चीज़ में हाथ नहीं डालोगे तो कैसे पता चलेगा। मुझे बड़ा आता है यूट्यूब पे किसी को गाइड करना ही ऐसे करना, बट मुझे ऐसे लगा कि हाँ भाई कोई भी मेरे से कभी कोई सजेशन लेता है तो मैं उसको ग्राउंड लेवल पे अपने एक्सपीरियंस पे जाके जब भी देखो एडवाइस देती हूँ। तो किसने मुझे बोला कि दीदी आप बड़ी अच्छी एडवाइस देते हो, तो और बल्कि मेरे ही कज़न्स हैं, ठीक है। तो I know I connect easily with students. मेरा एक शौक़ है एजुकेशन। एजुकेशन के अलावा मेरे को आप घर की चीज़ें करने को बोल दोगे ना तो मुझे, मैं कर तो दूंगी बट मेरा इंटरेस्ट नहीं है। एजुकेशन में मेरा इंटरेस्ट है, मेरे को किताबें पढ़ने का शौक़ है, तो मेरे को ऐसा लगता है कि अगर मैं प्लेटफॉर्म पे मैं भी सीख रही हूँ आपकी तरह, जब मैं इतनी उम्र में हिम्मत कर सकती हूँ तो आप लोगों में क्या कोई कमी है? आप लोग किसी से कम नहीं हो। अपने अंदर झांको, अपनी इच्छा शक्ति को स्ट्रॉन्ग करो। और अगर वीडियो पसंद आती है do like subscribe and share, ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ कि हाँ भाई मैं ऐसी और वीडियोस बनाऊँ। अदरवाइज़ मुझे ऐसे लगता है कि वाई वेस्ट टाइम, है ना। बच्चों के पास बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, मैं कौन सा कुछ ज़्यादा ही सिखा दूँगी इनको, है ना। मैं काहे को अपना टाइम और एनर्जी वेस्ट करूँ इस पर, ठीक है। तो बाकी गुड लक बच्चों, भगवान सबका भला करे। हर हर महादेव, जय श्री राम।